दोस्तों, यदि आपने भगवान कारसदेव की जन्म कथा का पार्ट वन और पार्ट टू नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, पहले उसे देख लें, तभी आपको यह वीडियो समझ में आएगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। कारसदेव भगवान का परिवार टोड़ा झांझ में रहने लगा, जिस क्षेत्र में माना लोहार राजा राज्य करता था। प्रवासी लोगों के द्वारा बसाए गए गांव का नाम जहाज गांव है, जिसे आज भी हम जहाज गांव के नाम से ही जानते हैं। गढ़राजौर छोड़ने के बाद भी उनका परिवार अपने ऊपर हुई घटना को कभी भी नहीं भुला पाया। बहन एलादे नीति निपुण थी। वो जानती थी कि गढ़बेढार राजा को अकेले सूरपाल भाई नहीं हरा पाएगा, उन्हें एक और भाई चाहिए जो अन्याय और अत्याचार के खिलाफ लड़ सके। वह शिव की परम उपासिका थीं। उन्होंने सोचा कि यदि भगवान भोलेनाथ हमें कोई पराक्रमी भाई दे दें तो हमारी और सारे संसार की समस्याएं नष्ट हो जाएंगी। यही सोचकर बहन एलादे ने माता पिता का आशीर्वाद लेकर और माता पिता के साथ रहकर टोड़ा झांझ में बारह साल कार्तिक व्रत रखे और बारह साल तक बहुत कठोर कठोर तप किया। उनकी तपस्या का प्रभाव इतना हुआ कि पत्थर में से जल की धारा फूट गई और उसमें एक दिव्य कमल का पुष्प खिल गया। एलादे का तप देखकर भगवान भोलेनाथ प्रकट हुए और उन्होंने वरदान में भोलेनाथ से एक भाई मांगा जो अजय हो। भगवान भोलेनाथ ने कहा कि मैं स्वयं आपके यहाँ इस कमल के फूल से जन्म लूँगा। इतना कहकर भोलेनाथ अंतर्ध्यान हो गए। पत्थर से जिस जगह से शीतल जल निकला था उसे आज हम सीते कुंड के नाम से जानते हैं। यहीं पर अभी भी भगवान भोलेनाथ की एक प्राचीन प्रतिमा है जिसकी पूजा एलादे ने की थी। एलादे भगवान का वर पाकर घर चली गईं। सोड़ा माई जो एलादे की माता थीं, वह सुबह स्नान करके जब भोलेनाथ की पूजा करने वहां आईं तो उन्होंने दिव्य कुंड भरा देखा, साथ ही उसमें एक दिव्य कमल खिला था। यह देखकर वह आश्चर्यचकित हो गईं। उन्होंने फिर से स्नान किया उस दिव्य कुंड के शीतल जल में और कमल को भगवान भोलेनाथ को चढ़ाने के लिए जैसे ही तोड़ने के लिए उसके पास आई तो वह कमल का पुष्प बालक में बदल गया। यह देखकर वह आश्चर्यचकित हो गईं। उन्होंने उस दिव्य बालक को गोद में लेकर भगवान भोलेनाथ की पूजा की, फिर वहां से घर चली आई। उस समय भाद्रपद चौथ चौथ थी।
सोड़ा माई की गोद में नवजात शिशु को देखकर गांव में खुशी की लहर दौड़ गई। सोड़ा की उस समय उम्र ढल गई थी, इसलिए जब लोग उन्हें बधाई देते थे तो वह शर्म के मारे अपना सिर झुका लेती थीं। वह लोगों को उस दिव्य बालक के बारे में बताना चाहती थीं, पर कभी भी बता नहीं पाईं। वह लोगों का खुशी का चेहरा देखकर खुशी हुई, वह उनके दिल को तोड़ना नहीं चाहती थीं। सभी लोगों को यही लगता था कि सोड़ा माई ने इस बालक को जन्म दिया है। इसके बाद उनका नामकरण किया गया। सावला शरीर होने के कारण पंडित ने उनका नाम कारसदेव रख दिया। इस प्रकार भगवान कारसदेव का जन्म भाद्रपद चौथ को हुआ था, जिसका अभी भी टोड़ा झांझ में बहुत ही विशाल मेला लगता है, जिसमें देश विदेश सभी जगह के लोग वहां पर भगवान कारसदेव के दर्शन के लिए टोड़ा झांझ जाते हैं। यदि वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड वीडियो को शेयर ज़रूर कर देना मित्रों। इसी तरह।